वेल्कम इन आवर चानल मार्केट नीज प्लिल आइक और सब्सक्राइब एंड प्रेश द बेल आइकन फर लेटेस्ट वीडियो हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में जिसमें आज बात करेंगे सुमी तोमो कैमिकल्स की दोस्तो जैसे कि इसका चार्ट आप देख रहे होंगे वहाँ पर आपको नदर आएगा कि कल के दिन में सब्सक्राइब करेंगे इसका प्राइस पैटर्न क्या है आगे क्या टार्गेट हो सकते लेकिन पहले जो बड़ी अपडेट निकल के सामने आई है उसके बारे में बात क सब्सक्राइब करने वाली है और वहाँ पर बोड़ मीटिंग का इंटिमेशन उन्हें बताया है बोड़ डायेटर का तो दोस्तो यह देट आपको नोट कर लेना है बिल्कुल आपको ऐसे फाइनेंस जो रिजल्ट होते आपको अप देख लिना चाहिए कि कंपनी का पर्फ क्या रहा है और फिस गाइडेंस कैसा की आगे उनका बिजनस क्या चल रहा और कमेंट्री क्या है तो दोस्तो यहाँ पर बिल्कुल यह अभी जिस सेक्टर से बिलॉंग करता है कैमिकल सेक्टर से तो काप ही बुली से मैं असा क्यों कह रहा हूँ आप पूरा देखी यहां प positive है लेकिन यहां पर देख सकते हैं जो स्कर्टिक percentage किया है वो neutral है बाकी यहां पर relative strength अगर benchmark index में देखें यह sector index में देखें तो आपको negative नज़र आएगा बाकी static relative strength आपको negative नज़र आएगा और adaptive relative strength यहां positive है बाकी अगर आप labels की बात करें तो exponential moving average देख सकते हैं कि exponential moving average में आपको सारे exponential moving average के उपर sustain करता वक closing भी दिया है तो यहां से positive momentum की शुरुवात हो सकती है और जिस तरह से इसके fundamentals है आप fundamentals देखिए ROE 25 का है अब तक के highest level पे ROCE 33.31 जो कि अब तक के highest level पे return on asset 14.41 आप result भी उठा के देख लिजी अब तक का सबसे बढ़िया performance है net sales 910.37 करोड का है EBITDA भी 214.67 करोड है आप यहां पर profit before tax भी देखेंगे profit before tax देख सकते यहां पर 209.59 है और profit after tax भी देखेंगे तो आपको नदर आएगा 154.22 तो यहां से दोस्तों आप देखेंगे काफी बढ़िया है यहां देखें EPS बिसका 7.38 है Industry P29 है तो यहां पर देखें इसका dividend yield भी 0.20 है और number of shares वो 49.91 करोड है face value 10 के हिसाब से तो यहां पर अगर financial में भी चेक करेंगे तो आपको काफी बढ़िया नजर आगा देखेंगे तो आपको काफी बढ़िया नजर आगा देखेंगे cash from operation पिछले दो-तीन सालों में 425 करोड काश और cash equivalent 213 करोड यानि यहां पर एकदम robust performance करके दिखाया कंपनी ने profit loss में भी देखे net sales लगातार बढ़तागवा 2787 करोड पर है total income 2810 करोड पर है उसके अलावा आप देखेंगे profit after tax में लगातार बढ़ुरती नजर आया 368.21 करोड consolidated net profit में भी आपको लगातार बढ़ुरती देखने को मिला 368.21 करोड पर है SHS fund 1760.84 करोड पर है current जो asset सा वो भी लगातार बढ़तागवा 2572 करोड पर है total asset 3010.27 करोड पर है तो दोस्तों यहाँ पर काफी तेजी आने की उमीद है और यहाँ पर आप asset and liabilities में देखें जिसके asset and liabilities 2018 में 1658.39 करोड पर था वो वहाँ से double होता हुआ लगभग नदर आया है पांच सालों के अंदर में ही 3010.27 करोड पर है तो काफी बढ़िया performance करके दिखाया कंपनी ने आप share holding pattern भी देखिए promoter का holding 75 है public का holding शर्फ 25 है उसमें से भी FII और FPI ने 1.36 परसेंट लगतार holding बढ़ाते गए है और DII ने 6.17 परसेंट यहाँ पर भी काफी बढ़िया interest दिखाया है institutional investor ने आप यहाँ mutual fund के नाम देखिए AXIS, L&T, Invesco, Quant यहाँ आपको Union Flexi Cap, Quant का Mid Cap, Union Mid Cap तो बहुत सारे बरे-बरे नाम आपको नजर आ रहे हैं तो दोस्तो यहाँ पर इसलिए बुली से क्योंकि आप देखेंगे chemical sector से है और chemical sector में huge demand है यहाँ तक कि ऐसे ज़्यादा demand है कि बहुत जगों पर तो supply नहीं पारे उतना ज़्यादा demand है तो दोस्तो यहाँ से अगर आप इसके थोड़ा long term पर जाए six month का चार्ट open कर लेते देख लीजिए तो यहाँ पर जो high है वो 459.90 का है और जो अभी low है 345 का तक थोड़ा वहाँ से correction देखने को मिला तहाई से और फिर से अब recovery सुरू हो चुकी है support अच्छा खासा बना हुआ है सारे exponential moving average के उपर है तो यहाँ पर देख सकते जो support जहने वहाँ से support लगे वापस उपर की तरफ जा रहा है और अभी यहाँ पर पिछले दिनों में देखे तो अभी अभी जो इसका एक छोटा resistance मान सकते है उसके उपर निकला है sustain किया है तो फिर से आपको तेजी देखने को मिलेगी और यहाँ से जो पहला target निकल के आ रहा है वह आपको 418 के निकल के आ रहे है और दूसरा target वह आपको निकल के आएगा 429 का और तीसरा target 442 का दोस्तो यह तीनों target आपको short term ही achieve होते भी नज़र आ सकते है तो ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को subscribe जरूर करें और bell icon जरूर दबाए ताकि आप कोई भी video miss नहीं कर पाए और अगर आप short term basis पर profit बनाना चाहते हैं तो आप मेरे free telegram channel से जूर सकते जहां पर मैं short term positional call share करता हूं market movement भी pretty करता हूं और ऐसे shares को share करता हूं जिसमें अभी movement आया नहीं है आ सकता है कुछ दूनों में क्योंकि news में share तब आते हैं जब उसमें movement आ जाता है और retailers generally उसको buy करके वहाँ trap हो जाते हैं तो दोस्तो मिलते हैं अगले video में नए news नए update के स साथ धन्यबाद